Hello friends, my name is Ranjeet और आप देख रहे हैं Ranjeet digital marketing expert. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Paytm से किसी और के बैंक अकाउंट में कैसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ठीक है जी, तो चलिए देख लेते हैं। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड कलर का बटन दिख रहा होगा आइकन, उस पर क्लिक क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आपको जाना है Paytm में। Paytm में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे pay, add money, passbook, payment, accept payment, इन सब के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बता चुका हूँ मैं कि कैसे पे करते हैं, कैसे ऐड मनी करते हैं। अब हमें दूसरे अकाउंट में पैसा पे करना है तो सबसे पहले आपको जाना है पासबुक में। पासबुक पे जाने के बाद मैंने एक पैटर्न पासवर्ड सेट कर रखा है ताकि इसको कोई ओपन ना कर पाए। तो देखिए पासबुक में जाते ही आपकी पूरी डिटेल्स आ जाती है। यहाँ पे देखिए तो कि कितना पैसा आपने किसी को भेजा है, देख रहे हैं यहाँ पे। तो मैं अपना इंटरनेट बैंकिंग ना यूज़ करके मैं डायरेक्ट Paytm को ही यूज़ करता हूँ रेगुलरली, जो भी मुझे पे करना होता है। तो देखिए यहाँ पे पेड दिखा रहा है, यहाँ पे किसी से पैसे मिले हैं वो दिखा रहा है, यहाँ पे एडिट जो पैसा आपने किया वो दिखा रहा है, होल्ड पे है तो दिखा रहा है। तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ पे एक आ रहा है सेंड मनी टू बैंक और दूसरा ऑप्शन आ रहा है ऐड मनी टू वॉलेट। तो अभी देख रहे हैं मेरे पास जो अवेलेबल बैलेंस है जीरो पॉइंट सेवन एट, यानी पैसे नहीं है। तो अगर किसी और के अकाउंट में आपको पैसा भेजना है तो सबसे पहले आपको जितना भी पैसा भेजना है, जैसे इसकी लिमिट बीस हज़ार तक है, अगर आप के वाई सी अपडेट नहीं करवाया हुआ इसमें तो, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जितना पैसा भेजना है पहले आपको मनी ऐड करनी पड़ेगी। सपोज़ करो मुझे किसी को पाँच सौ रुपये भेजना है, तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि यू हैव यूज्ड तिहत्तर सौ अड़सठ रुपये, यानी सात हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये बीस हज़ार में से आपने मंथली में से खर्च कर दिए हैं। ठीक है, तो मैं पाँच सौ रुपये ऐड मनी करता हूँ। तो जिस भी बैंक अकाउंट में आपका मतलब पैसा है वहाँ से आप पैसा फैच कर लीजिए। जैसे देख रहे हो यहाँ पे कॉरपोरेशन बैंक है, पीएनबी है, तो मैं पीएनबी बैंक से करना चाहता हूँ। अगर आपका कोई Paytm में बैंक अकाउंट ऐड नहीं हुआ होगा तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कोई debit card, credit card, net banking, UPI. तो जहाँ से भी आप पैसा सपोज़ करो कोई नया डेबिट कार्ड है तो इसमें कार्ड का नंबर, उसका कब वो एक्सपायर हो रहा है यानी मंथली और ईयर डाल दीजिए। यहाँ कार्ड के पीछे सी सी बी नंबर हो जाता है और पे नाउ कर दीजिए। मेक श्योर कि आपके पास वो मोबाइल नंबर हो जिस जो आपने बैंक में दिया हो, ताकि ओ पी टी आता है वन टाइम पासवर्ड, तभी वो सक्सेसफुल पेमेंट होता है। तो इस केस में क्या है, मेरे, मेरे यहाँ पे ऑलरेडी अकाउंट्स ऐड हैं। ठीक है जी, अगर नहीं है तो आप कर सकते हैं यहाँ पे नीचे जाके अदर पेमेंट मोड्स में जाके debit card, credit card, net banking. तो चलिए इस ये हमारा सेव है, एक कार्ड मेरा सेव है। तो सबसे पहले देखिए कार्ड सेव है, फिर भी सीसीबी नंबर मांग रहा है, तो लेट्स डू इट. पहले मैं डाल लेता हूँ उसको। तो मेरा सीसीबी नंबर क्या है, एक मिनट मैं अपना कार्ड निकालता हूँ, डेबिट कार्ड। चलिए, तो मेरे को सीसीबी नंबर मिल गया। ठीक है जी, ये डाल लिया मैंने, पे किया।
और देखिए थोड़ा सा ये रिफ्रेश होने में थोड़ा सा टाइम लगाता है, मतलब इसको बैक नहीं जाना है। ये देख लिए, please do not press press refresh और बैक बटन, क्योंकि ये प्रोसेस में है। और प्रोसेस डायरेक्ट पेमेंट गेटवे से होता है, जो भी बैंक का होता है। देखिए रुपए कार्ड पे आ गया। अब देखिए यहाँ पे वो मांग रहा है ओपीटी, तो डायरेक्ट अभी देखिए मेरे इसमें है, तो ये देखिए ओपीटी आ गया। ओपीटी क्या है, इकसठ इकसठ इक्यानवे उन्नीस। तो यहाँ पे ओपीटी डाल लेते हैं, इकसठ इक्यानवे उन्नीस, देख लीजिए। तो ये ओपीटी मैंने डाला और यहाँ पे देखिए अभी मैसेज आ जाएगा सक्सेसफुल का। लेट्स डू इट, कर रहा है काम। ये देखिए ऑर्डर समरी आ गया। ये देखिए payment of five hundred rupees by payment successfully हो गया। अभी रेट के लिए पूछता है तो मैं इसको कर देता हूँ लेटर। तो ये देखिए सक्सेसफुली हमने पाँच सौ रुपये ऐड कर लिया। अब आप दोबारा अपने पासबुक में जाइए और ये देखिए अब आपके पाँच सौ रुपये अठहत्तर पैसे हो गए। अब किसी को भी पैसा भेजना है, ए टू जेड कोई भी अकाउंट हो, वो चाहे, देखिए मैसेज भी आ गया, किसी भी अकाउंट में पैसा भेजना है तो सिंपल आपको यहाँ करना है सेंड, ठीक है, सेंड मनी टू बैंक। यहाँ पे देखिए ट्रांसफ़र बैंक अकाउंट, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए तो you can send this balance any bank account at a nominal charge. यानी देखिए हम पाँच सौ रुपये भेज के देखते हैं तो पाँच सौ रुपये पाँच हज़ार रुपये भेजने में कोई चार्ज नहीं लगेगा और आप पाँच हज़ार तक ही भेज सकते हैं। तो अभी पाँच हज़ार नहीं, अभी मैं पाँच सौ ही भेजता हूँ। तो सबसे पहले आपको किस अकाउंट में भेज रहे हो, अकाउंट होल्डर का नेम चाहिए। तो देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आ रहा है, जो आपको ब्लर दिखे दिख रहा होगा अभी। तो यहाँ पे आपको अकाउंट होल्डर जिसके भी बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना है उसका नाम, यहाँ पे अकाउंट नंबर, वहाँ पे एफएससी कोड और कुछ ऑप्शनल देना है और सेंड कर दीजिए। सिंपल आपका काम हो जाएगा, ठीक है, कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। जी अकाउंट नंबर मेक श्योर आप देख लें कि जो आप अकाउंट नंबर डाल रहे हैं वो सही डाल रहे हैं कि नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि अकाउंट नंबर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये आपका, चलिए तो देखिए ये वेरीफाइड हो गया। आपने आपने जो अमाउंट सेंड करना है, अकाउंट होल्डर का नाम डालना है, उसके बैंक अकाउंट की अकाउंट नंबर, जो भी उसका अकाउंट नंबर है, और ऑप्शनल कुछ भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। सेंड करते हैं अगेन और ये एक ओपीटी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे जिससे आपने Paytm रजिस्टर करा होगा। अगर उसी सिम में लगी होगी जिस सिम से आप फ़ोन में लगी हुई है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट इसने फैच कर लिया। लेट्स वेरीफाई, और ये देखिए आपका मैसेज आ गया कि सौ रुपये है जो वो इस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं, ठीक है। और देखिए जो अपडेटेड वैलिड बैलेंस आ रहा है ग्यारह चार सौ रुपये। और देखिए मेरे आईसीआईसी में ये देखिए यहाँ पे पैसा भी आ चुका है। ये देखिए डियर कस्टमर, ये जो अकाउंट नंबर है क्रेडिटेड विथ रुपीज़, तो बहुत इंस्टेंट पेमेंट है। डायरेक्टली जैसे ही आप करेंगे देखिए आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया। प्लस पंजाब नेशनल में से जो पैसा कटा था उसका भी मैसेज आ गया। और जो भी Paytm की मतलब अब जाके आप देखेंगे होम पे जाइए, होम पे जाने के बाद पासबुक में जाइए, पासबुक में जाने के बाद ये देखिए ट्रांसफ़र टू बैंक, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपने भेजा होगा उसकी ट्रांजेक्शन आईडी आ रही होगी। ठीक है, तो ऐसे करके आप किसी भी बैंक में पैसे भेज सकते हैं। वाइज मतलब बहुत ईजी है, आपको मतलब किसी और का नहीं, और आपका अपडेटेड बैलेंस दिख जाएगा। और पैसे जाने में मतलब सेकंड जैसे ही आप भेजते हो वैसे ही चला जाता है, तो वैसा भी नहीं है। मे बी किसी के अकाउंट में पैसे जाने में टाइम लग सकता है, बट मेरे केस में देखा आपने जैसे ही करा मेरे अकाउंट में आ गया और मतलब मैसेज भी आ गया बैंक से कि आपको हंड्रेड रुपये क्रेडिट हुए हैं। तो ये है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much for watching. Thank you.